सो गाइज़ अगर आपका curtain creeper का bonsai बन जाता है तो वो कुछ इस तरह दिखेगा फ्यूचर में, ठीक है? आप एपीमैन को थोड़ा साइड में रखिए, आप इसका ट्रंक देख सकते हो, आप इसका निबारी देख सकते हो, ये छोटे पॉट में है और आप इसके पत्ते देख सकते हो। सो गाइज़ इसका अभी अभी ये सारे जो नए शूट्स है वो आए हैं। इसके शूट्स थोड़े यहाँ तक भी आ जाएंगे, यहाँ तक आराम से घना हो जाएगा, ये यहाँ तक घना हो जाएगा। अभी जस्ट नए नए शूट्स आए हैं गाइज़, इसलिए इसके इतने शूट्स आपके बुशी नहीं हैं, बट आप अंदाज़ा तो लगा ही सकते हो। अगर आप एक पेड़ ग्रो कर रहे हो या bonsai ग्रो कर रहे हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि काफ़ी जल्दी ये घना हो जाएगा, क्योंकि curtain creeper है। एक महीने के अंदर मैं इसका शायद आपको नया अपडेट दे दूँ। So hello guys, welcome back to my channel again, it's Abby Bonsai here. So guys, आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि curtain creeper से आप कितना इजीली bonsai बना सकते हो। मैंने curtain creeper के ऊपर पहले भी वीडियोस बना रखे हैं कि आप कैसे उस पर bonsai बना सकते हो, बट आज का जो है वो बहुत ही कमाल वीडियो होने वाला है, क्योंकि आप देख सकते हो, आपने थंबनेल में तो देख ही लिया होगा। सो गाइज, बहुत ही ईजी है curtain creeper से bonsai बनाना। एक्चुअली आप उसे बड़ा नहीं, हाँ बड़ा भी बना सकते हो अगर आप उसको फ्यूजन कर सको या बहुत सालों तक वेट कर सको, बट अगर, अगर आप उसको कम समय में bonsai बनाना चाहते हो तो जो गाइज़ ये आपके लिए एकदम परफेक्ट ट्री रहेगा, क्योंकि मैं देख के खुद अमेज हूँ कि एक डेढ़ महीने में इसका जो ग्रोथ है वो देख के मैं पागल हो गया हूँ कि यार ये तो बेस्ट चीज़ है। इससे मैं कितने सारे bonsai बना सकते हो, आप भी बना सकते हो। और अगर आपको कहीं से कटिंग मिल जाए तो कटिंग से ग्रो कर लीजिए तो फ्री में पड़ जाएगा, और अगर आपको नर्सरी से लाना पड़े तो दस रुपये में मिलता है कहीं पे भी, ज़्यादा से ज़्यादा बीस रुपये में, तो बीस रुपये में आपका bonsai रेडी हो जाएगा। सो गाइज़, मैं इस अमेजिंग पेड़ से आपको इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूँ। चलिए गाइज़। सो गाइज़, यहाँ है हमारा जो फ्यूचर bonsai है वो आप इसको देख सकते हो, वहाँ पे एक है, यहाँ पे एक है। आइए चलो हम इसको एनालिसिस करते हैं थोड़ा सा। सो गाइस, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इसके ऊपर काफ़ी रोशनी पड़ रही है, इसलिए शायद आपको देखने में थोड़ा तकलीफ़ हो, बट आप यहाँ पे एक ब्रांच देख सकते हो, यहाँ से दो तरीके से ब्रांच निकला हुआ है, ये देखिए, और दोनों के ऊपर से ऐसा बुश बना हुआ है। इसके आगे भी एक है, तो मैं फ़िलहाल आपको वो दिखा देता हूँ, ये आपको बाद में दिखा दूंगा, पर दोनों एक तरीके से सेम ही मैंने ग्रो किया है, ठीक है। चलिए। सो गाइस, आप यहाँ पे देख सकते हो बड़े बड़े पत्ते की वजह से आपको इसके अंदर का स्ट्रक्चर नहीं दिखेगा शायद। ये देखिए, यहाँ से भी दो ब्रांच थे मैंने कट कर दिए, यहाँ से भी दो ब्रांच थे मैंने कट कर दिए, बट इसके नीचे भी ये bonsai बन रहा है, आप देख सकते हो। यहाँ पे यहाँ से ग्रो किया, यहाँ तक आया है, यहाँ से दो ब्रांच है। फ्यूचर में क्या होगा कि इसका जो मानसून सीज़न आएगा उस टाइम पे मैं यहाँ से इसको, आप देख सकते हो यहाँ पे मैं एक पॉट रख के दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ से मैं इसको एयर लेयरिंग करके बाहर निकालूंगा। तो आप देख सकते हो जब मैंने यहाँ पे पॉट रखा है तो एक छोटा सा bonsai जैसा दिख रहा होगा आपको। एक सेकेंड, ठीक है? तो आप देख सकते हो कैसा लग रहा है। ऊपर के इसके बुशेस भी काफ़ी अच्छे से आ गए हैं। इसका बस अभी बचा हुआ क्या है कि इसको जब मैं यहाँ से एयर लेयरिंग करके निकालूंगा तो फिर सिर्फ बाकी रह जाएगा इसका ट्रंक को मोटा करना <clears throat> और इसके रूट को थोड़ा अच्छे से डेवलप करना, जिसको हम निबारी कहते हैं। तो इसको कम से कम इतना मोटा हम कर देंगे, तब जाके एक बहुत ही छोटा अच्छा मामे bonsai या तो शोइन bonsai बनेगा। बट गाइज आप देख सकते हो यहाँ पे ना बड़े बड़े पत्तों की वजह से ये अभी दिख नहीं रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसके मैं इसके बड़े बड़े पत्ते निकाल दूंगा ताकि आप इसका जो स्ट्रक्चर है आप देख सकते हो। सो गाइस curtain creeper का ये बहुत ही अच्छा चीज़ है कि वो बहुत ही रैपिडली ग्रो करता है। अगर आप आज उसका एक ब्रांच काटोगे तो उसके नीचे से जितने भी नोड्स हैं, जितने भी नोड्स हैं वो सारे के सारे दो तीन दिन के ही अंदर शूट्स भी दे देते हैं और काफ़ी लंबे भी हो जाते हैं। आप यहाँ पे ऊपर से देख सकते हो काफ़ी घना हो गया है। सो गाइस curtain creeper को कोई भी ज़्यादा सीरियसली नहीं लेता, मोस्टली उसको ऐसे ही सोचते हैं कि बेकार प्लांट है, दस रुपये का ही मिलता है, और जो जो लोग लगाते हैं उसको भी बस उसको लंबा लंबा करके घर से लटका के बालकनी से छोड़ देते हैं। बट गाइस यहाँ पे हम उसको बहुत ही अच्छा और सुंदर bonsai बना सकते हैं अगर हम थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो। आप देख सकते हो यहाँ पे वाई शेप जा रहा है, फिर यहाँ से भी बहुत सारा ग्रोथ ऊपर की तरफ आ रहा है। सो गाइस इसको मैंने कुछ ही दिन पहले, महीने भर पहले यहाँ से कट कर दिया था क्योंकि काफ़ी लंबा हो गया था और वो गिर रहा था अपने वज़न की वजह से। सो गाइस यहाँ से दो शूट स्टार्ट हुए, यहाँ से यहाँ से हर जगह से दो दो शूट स्टार्ट हुए। तो मैंने ये सोचा कि ये दोनों शूट्स को अगर मैं हटा दूँ और इन दोनों शूट्स को रखूँ और इन दोनों शूट्स को कट करूँ तो एक अच्छा bonsai स्ट्रक्चर बन सकता है। और गाइस ये बन भी गया है। और गाइस आपको सुन के ये बहुत ही ज़्यादा खुशी होगी कि curtain creeper जो है वो कटिंग से बहुत ही ईजीली ग्रो हो जाता है। मैं सिर्फ एक curtain creeper लाया था, ये जो मैंने लगाया था ये भी एक पतला सा स्टेम था, पतला सा लकड़ी था जिससे मैंने लगाया था। आप यहाँ पे जो देख सकते हो ये भी एक पतला सा ही स्टेम था जो सिर्फ मानसून में लगाने की वजह से इतना मोटा हो गया है। सो गाइस मैं आपको ये गाइड करूँगा कि कटिंग तो आप समर में भी ग्रो कर सकते हो, विंटर में भी ग्रो कर सकते हो, बट वो ज़्यादा मोटा नहीं होगा। मोटा कब होगा? जब आप उसको मानसून सीज़न में लगाओ, रेनी सीज़न में जब आप उसकी कटिंग लगाओगे तो उसका रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आना ही आना है और वो जल्दी मोटा भी हो जाएगा क्योंकि उसके रूट को थोड़ा मॉइस्चर मिलेगा और वो जल्दी बड़ा हो जाएगा। तो इनको मैंने मानसून में लगाया और आप इनका ग्रोथ देख सकते हो। सो गाइस अभी चलते हैं नीचे की तरफ। नीचे की तरफ आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक मोटा सा ब्रांच है, यहाँ पे एक मोटा सा ब्रांच है, नीचे की तरफ जा रहा है। सो गाइस जब मैं इसको एयर लेयरिंग से यहाँ से एयर लेयरिंग करूँगा और निकाल दूंगा, इसको अलग कर दूंगा, तो मैं इतना पूरा पार्ट मैं कट कर दूंगा। यहाँ पे एक और bonsai बनाने का मैं ट्राई नहीं करूँगा क्योंकि इसको भी bonsai बनाना रहता है। तो इतना जैसे ही एयर लेयरिंग हो जाएगा मैं उसको सीधा यहाँ से कट कर दूंगा और ये जो वाई शेप में जो आ रहा है इसको मैं bonsai बनाने का ट्राई करूँगा। और गाइस आप देख सकते हो कि इसका जो नीचे का पार्ट है वो मोटा है ऊपर के कंपैरिजन में। तो नीचे के जो ट्रंक है वो मोटा है और इसका रूट ज़मीन के अंदर है, तो ये जल्दी अपना निबारी भी बना लेगा और ट्रंक भी मोटा कर लेगा। और यहाँ से भी ये काफ़ी अच्छे ये शूट्स देता है। सो गाइज़ curtain creeper का कुछ गुड न्यूज़ ये है कि ये कभी भी लीड नहीं करता है। अगर लीड भी कर गया, जैसे कि अगर कोई इसका एक सिंगल ब्रांच बहुत ही मोटा और सीधा चला गया, जिसको लीड करना कहते हैं, वो लीड करने के बावजूद भी उसके पूरे बॉडी में जितने भी ब्रांचेज रहेंगे, जितने भी पत्ते रहेंगे, वो सब के सब इक्वल अमाउंट में बढ़ते हैं, कोई भी रुकता नहीं है। जैसे आप फाइकस वीरेनस देखोगे या पीपल के देखोगे या फाइकस जनरली क्या होता है कि उसकी जो ब्रांचेज है वो अगर एक ब्रांच लीड कर गया तो उसके बाकी सारे ब्रांचेज स्लो पड़ जाते हैं, उनको न्यूट्रिशन नहीं मिलता है। और curtain creeper का ऐसा नहीं है, आपको ये पता ही होगा क्योंकि curtain creeper बहुत ही रैपिडली फैलता है जंगलों में, तो कभी भी उसको ये लीड का इशू नहीं आता है। सो गाइस आप देख सकते हो यहाँ कोने से एक ब्रांच ग्रो कर रहा है। मैं थोड़ा काट दूंगा इसको, देखिए मैं तोड़ ही देता हूँ अभी इसको, यहाँ से तोड़ दिया मैंने इसको यहाँ से। और गाइस ये बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, अगर आप इसको ग्रो करोगे तो ये बहुत दिनों तक भी रहता है, ये जल्दी मरता भी नहीं है। और अगर ये गिर गया, जिसके जो स्टेम होते हैं ना वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं हार्डी प्लांट। अगर आप यहाँ पे तो देख सकते हो जो जेड है, अगर वो गिर गया तो उसके स्टेम टूट जाएंगे, यहाँ पे टूटने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। बट ये जो है वो काफ़ी हार्डी प्लांट होता है, आप देख सकते हो। आप इसको वायरिंग भी कर सकते हो, बहुत ईजिली वायरिंग को एक्सेप्ट कर लेता है। बट मैं क्या कर रहा हूँ कि इसकी जो बॉडी पतले रहते हैं ना, इसलिए मैं इसको थोड़ा छोटे bonsai बना रहा हूँ, इतने इतने हाइट में। आपको मैंने अभी दिखाया यहाँ पे एक पॉट रख के, ये देखिए अगर मैं पॉट रखूँ तो ये कुछ ऐसा bonsai बन पाएगा। I know guys आप लोग को भी देख के अच्छा लग रहा होगा। सो गाइज चलते हैं इस वाले के ऊपर, आप देख सकते हो सेम मैंने ये गाइज ये जस्ट ट्राई किया था दो के ऊपर, दो थोड़ा बहुत सक्सेसफुल तो जा रहा है क्योंकि मेरे पास ना काफ़ी सारे curtain creeper के पेड़ हैं, काफ़ी सारे। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने कटिंग ग्रो कर रखा है बहुत सारे। सो गाइज शायद मैंने ये गलती कर दी कि उनको मैंने बॉटल में रखा, मुझे शायद उनको सीधा ज़मीन में ही रख देना चाहिए था। ज़मीन में रखता तो शायद जल्दी इतना ग्रो हो जाते। बॉटल में आप देखिए इन सबको साथ में मैंने लगाया था, ये कितने पतले पतले हैं। बट कोई नहीं गाइज, मैं भी उनको बाद में ज़मीन में लगा दूंगा और ये ऐसे ही bonsai बना पाऊँगा। सो गाइज़ मेरा ही सजेशन रहेगा, आप आज संडे है, ज़रा भाग के जाइए नर्सरी में जाके बोलिए कि मुझे parda bail चाहिए, parda bail नहीं तो curtain creeper, जो भी उनको समझ आए। और दस रुपये का मिलता है गाइज़, शायद उससे भी सस्ता मिलता हो या महंगा भी मिलता हो, और पचास रुपये से ज़्यादा महंगा नहीं मिलेगा और पचास रुपये तक मिलता भी नहीं है, दस रुपये में आपको मिल जाएगा। और घर लाइए, bonsai बनाइए और खुश रहिए। सो गाइज़ आपने देखा कैसे आप इतने कम रुपए में या रुपए की भी ज़रूरत नहीं, आप एक कटिंग ला के ग्रो कर सकते हो। मानसून सीजन में लगा दीजिए, अगले मानसून सकता है तो आपका दो तीन bonsai रेडी हो जाएगा एक साल के अंदर और बहुत ही अच्छा हो जाएगा, सारे उसकी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी, उसका ट्रंक मोटा हो जाएगा, उसके रूट्स अच्छे हो जाएंगे, निवारी बन जाएगा, ऊपर का स्ट्रक्चर बन जाएगा, बुशी हो जाएगा, बहुत सारे ब्रांचेज आ जाएंगे, ऑलमोस्ट पूरा जो है आपका bonsai रेडी हो जाएगा। सो गाइज़ अगर आपको मेरे सबसे बेस्ट वीडियोस देखने हैं तो प्लीज़ मेरे playlist में जाके वीडियोस देखा कीजिए। मैंने हर एक कैटेगरी को अलग डिवाइड कर रखा है। फाइकस का पूरा एक अलग playlist रखा है, जंगल जलेबी का एक पूरा अलग playlist रखा है, हर एक चीज़ का अलग अलग playlist रखा है। तो अगर आपको कई बार मेरे वीडियोज़ अच्छे नहीं लगते हो तो प्लीज़ मेरे playlist को चेक कीजिए, वहाँ मैंने अपने सबसे बेस्ट वीडियोज़ रखे हुए हैं। और गाइज़ आप मेरे को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ मैं अपने डेली अपने जो bonsai है उसके अपडेट्स रखता रहता हूँ वहाँ पे, ताकि फ्यूचर में आपको दिखा सकूँ कि बिफोर आफ्टर कैसा था।
और गाइज़ प्लीज़ इस वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए, मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प होगा और आपको भी पता चलेगा कि मैं कैसे ही बहुत ही चीप तरीके से बिना ज़्यादा पैसा खर्चा करे मैं bonsai बना रहा हूँ और अपने हॉबी को कंटिन्यू रख रहा हूँ। गाइज़ ये मेरा हॉबी नहीं, मेरा पैशन भी है और गाइज़ bonsai बनाना बहुत अच्छी चीज़ भी है। तो गाइज़ ऐसे ही हमारा फैमिली ग्रो होता रहेगा, ऐसे हम लोग bonsai बनाते रहेंगे। Till then guys happy growing.